Hello everyone, welcome back to the Ideal Expert channel. तो इस video में हम Feedback Application को क्रिएट करने वाले हैं। तो हमें Feedback Application को क्रिएट करने के लिए सबसे पहले Android Studio में आना होगा। तो आप देख सकते हो हम Android Studio में आ चुके हैं। यहाँ से आपको न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे हम न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने बहुत सारे एक्टिविटी ओपन हो जाएगी। तो मैं एम्प्टी एक्टिविटी को सिलेक्ट कर देता हूँ। इसके बाद हम नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ से आपको नेम एंटर करने के लिए बोलेगा, तो मैं यहाँ से Feedback Application नेम एंटर कर देता हूँ, Feedback Application. तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने नेम एंटर कर दिया है। यहाँ से आप पैकेज नेम को भी चेंज कर सकते हो, जहाँ पे भी आपको जिस भी नेम से आपको पैकेज नेम चेंज करना है या फिर जो भी आपको रखना है और आप रख सकते हो। यहाँ से आप लोकेशन चेंज कर सकते हो एंड आपको लैंग्वेज सिर्फ जावा ही एंटर करनी है एंड जो मिनिमम एस डी के है वो 21 यूज़ करनी है। तो मैं इसको सिलेक्ट कर देता हूँ 21 को। जैसे हम 21 करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे your app will run on 99.3 devices. Okay, तो सभी इसमें हमारा ऐप रन हो जाएगा जैसे हम 21 को सिलेक्ट करेंगे। तो अभी मैं फिनिश बटन पे क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे हम फिनिश पे क्लिक कर देंगे तो आप देख सकते हो थोड़ी देर में यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा। तो ये जो आपको दिखाई दे रहा है अपडेटिंग इंडेक्सेस, तो हमें वेट करना होगा ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक। तो हम वेट करते हैं तब तक। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड फिनिश हो चुका है एंड यहाँ पे शो हो रहा है scanning file to index. Okay, तो अभी हम इस प्रोजेक्ट पे वर्क कर सकते हैं। तो हम Feedback Application में सबसे पहले हम स्प्लैश स्क्रीन को क्रिएट करेंगे। तो स्प्लैश स्क्रीन को क्रिएट करने के लिए हमें आना है पैकेज नेम पे एंड यहाँ पे आपको राइट क्लिक करना है, न्यू बटन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे जो एक्टिविटी का ऑप्शन दिखाई दे रहा है हम इसको क्लिक करेंगे एंड एम्प्टी एक्टिविटी को सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ से आपको एक्टिविटी का नेम एंटर कर देना है। तो मैं यहाँ पे स्प्लैश स्क्रीन एंटर कर देता हूँ। तो जैसे हम स्प्लैश स्क्रीन नेम एंटर करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे लॉन्चर एक्टिविटी का आपको नीचे में ऑप्शन शो हो रहा होगा। तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है क्योंकि ये हमारी फर्स्ट एक्टिविटी है, इसलिए हम लॉन्चर एक्टिविटी पे क्लिक कर देंगे। एंड जैसे हम लॉन्चर एक्टिविटी पे क्लिक करेंगे तो अभी हमारा कम्प्लीटली यहाँ का वर्क हो जाएगा। यहाँ पे आपको फिनिश बटन पे क्लिक कर देना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जैसे मैंने फिनिश बटन पे क्लिक कर दिया तो यहाँ पे अगेन ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो चुका है। तो अगेन हमें वेट करना होगा ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक। तो ग्रेडल बिल्ड फिनिश होता है तब तक हम activity splash screen dot X M L को ओपन कर लेते हैं। तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ एंड स्प्लिट बटन पे हम क्लिक कर देंगे। आप देख सकते हो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट हमें कंस्ट्रेंट लेआउट शो हो रहा होगा आपको, तो इसको आपको चेंज करना होगा रिलेटिव लेआउट में। तो यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट है तो इसको हम प्रोसेस रहने देते हैं एंड इसको हम चेंज कर लेंगे रिलेटिव लेआउट में। तो मैं चेंज कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे नीचे में ग्रेडल बिल्ड भी फिनिश हो चुका है एंड अभी हम इस पर अच्छे से वर्क कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे मैन्युअली टाइप कर देता हूँ रिलेटिव लेआउट। तो यहाँ पे मैंने टाइप कर दिया रिलेटिव लेआउट। यहाँ से आपको बैकग्राउंड को सिलेक्ट करना होगा, तो मैं सिलेक्ट कर देता हूँ बैकग्राउंड।
बैकग्राउंड को आपको वाइट ही सिलेक्ट करना है, तो हैश एफ एफ का यूज़ कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा बैकग्राउंड सिलेक्ट हो चुका है। अभी हमें क्या करना होगा, एक इमेज व्यू का यूज़ करना होगा। तो हमें सबसे पहले एक सर्कुलर इमेज व्यू की डिपेंडेंसी की नीड होगी। तो मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक डिपेंडेंसी दे दूंगा, ये जो आपको दिखाई दे रही होगी। तो आप देख सकते हैं ये जो आपको शो हो रही है यही डिपेंडेंसी मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। तो मैं इसको कंट्रोल सी से कॉपी कर देता हूँ, ग्रेडल स्क्रिप्ट में आ जाता हूँ एंड बिल्ड डॉट ग्रेडल में इसको पेस्ट कर दूंगा। तो सबसे पहले इसको स्क्रॉल करना होगा आपको नीचे, तो मैं इसको स्क्रॉल कर लेता हूँ एंड यहाँ पे एंटर करके हम इसको कंट्रोल वी से पेस्ट कर देंगे। एंड ये होने के बाद जैसे हम पेस्ट करेंगे तो हमें सिंक नाउ करना होगा, बट इससे पहले हमें इंटरनेट को ऑन करना होगा। तो मैं इंटरनेट को जल्दी से कनेक्ट कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो मैंने इंटरनेट को कनेक्ट कर दिया है। तो अभी मैं सिंक नाउ पे क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे हम सिंक नाउ पे क्लिक करेंगे तो सेम यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा। तो अगेन हमें वेट करना होगा ये ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड फिनिश हो चुका है। तो अभी मैं इंटरनेट को डिस्कनेक्ट कर देता हूँ। तो अगेन यहाँ पे मैं डिस्कनेक्ट पे क्लिक कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो अभी हमने इंटरनेट को कनेक्ट सॉरी अभी इंटरनेट को हमें डिस्कनेक्ट कर दिया है। तो अभी हम क्या करेंगे, एक्टिविटी स्प्लैश स्क्रीन ये जो है इस पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे हम इमेज व्यू को सिलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ से आपको इमेज व्यू सिलेक्ट नहीं करनी है, तो सर्कुलर इमेज व्यू जो हमने यहाँ पे डिपेंडेंसी पेस्ट की है बिल्ड डॉट ग्रेडल में, वही हमें सर्कुलर इमेज व्यू का यूज़ करना है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले सर्च कर देता हूँ सर्कुलर इमेज व्यू। तो आप देख सकते हो ये जो सेकंड में आपको शो हो रहा होगा, तो मैं इसको सिलेक्ट कर देता हूँ। तो आपको एंटर प्रेस करना है। जैसे हम एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे विड्थ एंड हाइट डिफाइन करने के लिए बोलेगा, तो हम 150 डीपी यूज़ कर लेते हैं एंड हाइट में भी 150 डीपी यूज़ कर लेंगे। ये होने के बाद अगेन आपको एंटर करना है। तो आप देख सकते हो ब्लूप्रिंट में यहाँ पे शो हो रहा है सर्कुलर इमेज व्यू। अभी हम इसकी सेंटर इन पेरेंट यूज़ करेंगे क्योंकि हमें इस इमेज व्यू को सेंटर में लेके आना है। तो एट्रीब्यूट में टाइप कर देता हूँ centre in parent true. Again हम एंटर करेंगे, यहाँ से हम सोर्स को सिलेक्ट कर लेंगे जो भी हमें सोर्स चाहिए। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ये एक इमेज में प्रोवाइड कर दूंगा। ये जो आपको इमेज दिखाई दे रही है आइकन के नेम से मैं इसको प्रोवाइड कर दूंगा। तो मैं इसको कंट्रोल सी कर देता हूँ एंड हमारे प्रोजेक्ट में आके प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे, रिसोर्स पे आपको क्लिक करना है एंड ड्रॉबल जो फोल्डर आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे आपको कंट्रोल वी से इसको सिलेक्ट कर देना है एंड ओके बटन पे आपको क्लिक कर देना है। अगेन आपको ओके बटन पे क्लिक कर देना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आइकन के नेम से हमने इसको पेस्ट कर दिया है। तो मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो हमें कौन से फोल्डर से आइकन लेना है, तो एट द रेट ड्रॉबल। तो आपको यहाँ पे टाइप करना है at the rate and search करना है ड्रॉबल आइकन।
तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे at the rate drawable icon के नेम से इमेज ले लिया है। ओके, ये होने के बाद अभी हम क्या करेंगे, इसको एंटर कर देंगे एंड यहाँ से हम बॉर्डर कलर को सिलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे आपको टाइप करना होगा C I V border colour. मैं यहाँ पे जो टाइप कर रहा हूँ वही आपको टाइप करना है, hash C A C four C four, capital C आपको यूज़ करना है, कैपिटल सी फोर। ओके, तो आप देख सकते हो यहाँ पे बॉर्डर शो। ये होने के बाद अगेन हमें एंटर करना होगा एंड इसको क्लोज कर देना है। ये तो हमारा सर्कुलर इमेज व्यू का वर्क हो चुका है। तो अभी मैं इसको आईडी डिफाइन कर देता हूँ। तो ID at the rate ID logo. Okay, तो सर्कुलर इमेज व्यू को हमने इसको आईडी डिफाइन कर दिया है। ये होने के बाद हमें टेक्स्ट व्यू का यूज़ करना होगा, तो इसके नीचे हम टेक्स्ट व्यू को यूज़ करेंगे। तो मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ टेक्स्ट व्यू। इसकी विड्थ हम टाइप करेंगे रैप कंटेंट एंड इसकी हाइट यूज़ करेंगे रैप कंटेंट। अगेन हम एंटर करेंगे। यहाँ से आपको आईडी डिक्लेयर कर देनी है जो भी टेक्स्ट व्यू रहेगी उसकी। जैसे हमने इमेज व्यू में आईडी डिफाइन की, सेम हम यहाँ पे डिफाइन कर देंगे at the rate ID app name के नेम से। तो आप देख सकते हो हमने आईडी इसको डिफाइन कर दिया है। ये होने के बाद अभी हमें इसकी टेक्स्ट साइज भी इंक्रीज करनी होगी, बट हम सबसे पहले तो टेक्स्ट ले लेते हैं विजिबल होने के लिए। तो टेक्स्ट में हम क्या करेंगे, Feedback Application का नेम प्रोवाइड कर देंगे, फीडबैक ऐप। तो आप देख सकते हो यहाँ पे शो हो रहा है टेक्स्ट व्यू में फीडबैक ऐप। तो इसकी हमें टेक्स्ट साइज इंक्रीज करना होगा, तो मैं टेक्स्ट साइज इंक्रीज कर देता हूँ। टेक्स्ट साइज हम यूज़ करेंगे 27 dp। तो यहाँ पे अच्छे से शो हो रहा है 27 dp। ये होने के बाद आपको लेआउट बिलो यूज़ करना होगा, क्योंकि रिलेटिव लेआउट है तो हमें किसके नीचे चाहिए, इमेज व्यू के नीचे, तो इसलिए हम यूज़ करेंगे लेआउट बिलो। यहाँ पे आपको मैनुअली टाइप करना होगा layout below at the rate I D logo के नीचे। ओके, तो जैसे हम यहाँ पे टाइप करेंगे तो यहाँ पे नीचे में आ जाएगा। ये होने के बाद आपको इसको सेंटर में लेके आना है, इसलिए हम क्या टाइप करेंगे, सेंटर हॉरिजॉन्टल ट्रू। तो जैसे हम सेंटर हॉरिजॉन्टल यहाँ पे पास कर देंगे तो ये सेंटर में आ जाएगा। तो मैं ट्राई करके देखता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे शो हो रहा है। आपको मार्जिन बॉटम भी यूज़ करनी है, सॉरी आपको मार्जिन टॉप यूज़ करना होगा क्योंकि इन दोनों के बीच में स्पेस चाहिए, इसलिए हम यूज़ करेंगे मार्जिन टॉप। मार्जिन टॉप हम यूज़ करेंगे 25 डी पी।
तो आप देख सकते हो यहाँ पे जैसे हमने 25 डीपी यहाँ पे दे दिया है तो अच्छे से यहाँ पे शो हो रहा है। तो मैं इसकी टेक्स्ट स्टाइल थोड़ा चेंज कर देता हूँ, इसको बोल्ड फॉर्म में हम यूज़ करेंगे। तो आपको टाइप करना है text style bold and text appearance आपको मीडियम साइज में रख देना है। तो मैं इसके टेक्स्ट अपीयरेंस को चेंज कर लेता हूँ, मीडियम। ओके, तो आप देख सकते हो अभी हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है टेक्स्ट व्यू का भी। तो इसको तो सबसे पहले मैं क्लोज कर देता हूँ मीडियम के नीचे आके। तो अभी हमारा image view and text view का वर्क हो चुका है, बट यहाँ पे हमें शो करना होगा पावर्ड बाय जो भी डेवलपर का नेम रहेगा, तो मैं वो भी प्रोवाइड कर देता हूँ पावर्ड बाय रोहित के नेम से। तो अगेन हम यहाँ पे टेक्स्ट व्यू यूज़ करेंगे, तो यहाँ से हम सिलेक्ट करेंगे टेक्स्ट व्यू को अगेन एंड इसकी विड्थ हम डिफाइन करेंगे रैप कंटेंट एंड हाइट भी हम डिफाइन करेंगे रैप कंटेंट। तो सबसे पहले मैं इसकी आईडी डिफाइन कर देता हूँ, जैसे हमने टॉप में यूज़ की है, तो सेम हमें यहाँ पे यूज़ करना होगा ID at the rate ID powered by. Okay, तो यहाँ पे हमने आईडी को डिफाइन कर दिया है। ये होने के बाद आपको टेक्स्ट प्रोवाइड करना होगा, तो मैं टेक्स्ट यहाँ पे प्रोवाइड कर देता हूँ। टेक्स्ट में हम लिखेंगे पावर्ड बाय रोहित। आपको सेमी कॉलम का यूज़ करना है एंड यहाँ पे हम जिस आपका भी आप नेम लिख सकते हो, तो मेरा नाम रोहित है इसलिए मैंने रोहित लिख दिया है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे शो हो रहा है पावर्ड बाय रोहित। तो अभी मैं एंटर कर देता हूँ एंड टेक्स्ट कलर को मैं चेंज कर देता हूँ। तो आपको टेक्स्ट कलर में क्या यूज़ करना है, जो मैं यहाँ पे मैनुअली टाइप कर रहा हूँ वही आपको टेक्स्ट कलर यूज़ करना है। तो आप कोई भी यूज़ कर सकते हो। तो सबसे पहले मैं यहाँ से ब्लैक सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ब्लैक आ चुका है हैश जीरो जीरो। जो भी आपको बेटर कलर लगे वही आपको यूज़ करना होगा। तो मैं यहाँ से इसको डिफाइन कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे शो हो रहा है कलर। ओके, तो अभी मैं एंटर करूँगा। ये होने के बाद इसको तो सबसे पहले नीचे लेके आऊँगा क्योंकि ये सबसे बॉटम में चाहिए एंड सेंटर में चाहिए। तो बॉटम में लेके आने के लिए हमें क्या टाइप करना होगा, लेआउट मार्जिन बॉटम ट्रू। तो हम टाइप करेंगे यहाँ पे अलाइन पेरेंट बॉटम। सबसे पहले इसको नीचे लेके आना होगा, इसलिए हम क्या टाइप करेंगे, अलाइन पेरेंट बॉटम ट्रू। तो जैसे हम ट्रू पास करेंगे तो ये नीचे आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं नीचे आ चुका है। अभी इसको सेंटर में लेके आना होगा हॉरिजॉन्टल में, तो यहाँ पे आपको टाइप करना होगा मैनुअली सेंटर हॉरिजॉन्टल ट्रू। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सेंटर में आ चुका है। एंड हम यूज़ करेंगे मार्जिन बॉटम। तो मार्जिन बॉटम आपको क्या यूज़ करना है, 58 डीपी।
तो आप देख सकते हो यहाँ पे पावर्ड बाय रोहित अच्छे से शो हो रहा है। तो मैं टेक्स्ट व्यू को क्लोज कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है। सबसे पहले हमने आइकॉन को सिलेक्ट किए, फिर हमने इस टेक्स्ट व्यू को सिलेक्ट किए एंड टेक्स्ट व्यू को सिलेक्ट किए। ओके, तो यहाँ पे अच्छे से आइकन शो नहीं हो रहा है, तो हमने सर्कुलर इमेज व्यू यूज़ किया है, तो इसके बदले हम सिर्फ इमेज व्यू यूज़ करके देखते हैं कि हमारा आइकन कैसे शो होता है। तो हम यहाँ पे टाइप करेंगे इमेज व्यू। तो आप देख सकते हो आपको नॉर्मली इमेज व्यू यूज़ करना है, तो काफ़ी अच्छा बेटर लुक आ रहा है हमारे एप्लीकेशन को। तो अभी हमारा जो भी एक्सएमएल का पार्ट था, मीन्स जो फ्रंट एंड का पार्ट होता है, वो अभी हो चुका है स्प्लैश स्क्रीन का। तो हमें अभी जावा का पार्ट करना होगा। तो हम आ जाते हैं स्प्लैश स्क्रीन डॉट जावा में एंड यहाँ पे हम एक एक चीज़ को डिफाइन करेंगे। तो हमने एक्सएमएल पार्ट में क्या क्या क्रिएट किए, हमने सबसे पहले इमेज व्यू यूज़ किए, फिर टेक्स्ट व्यू एंड फिर टेक्स्ट व्यू। तो इसलिए हमें तीन चीज़ों को डिफाइन करना होगा। तो मैं इसके नीचे आ जाता हूँ एंड एक एक चीज़ें को हम डिफाइन करेंगे। तो सबसे पहले हमने यूज़ किया है इमेज व्यू एंड इसका हम नेम दे देंगे logo. Okay, and text view, हमने दो टेक्स्ट व्यू यूज़ किया है तो हम टेक्स्ट व्यू भी यूज़ करेंगे एंड इसको नाम दे देंगे हम ऐप नेम। सेम आपको अगेन टेक्स्ट व्यू यूज़ करना होगा, टेक्स्ट व्यू पावर्ड बाय। तो अभी हमने दोनों भी टेक्स्ट व्यू को डिफाइन कर दिया है। सबसे पहले तो हमने लोगो को एंड दो टेक्स्ट व्यू को डिफाइन कर दिया है। यहाँ पे हमें डिक्लेयर भी करना होगा। तो सबसे पहले हमें यूज़ करना होगा लोगो के नेम से। तो हम यूज़ करेंगे logo is equal to find view by I D R dot I D dot R dot I D dot हमें यूज़ करना होगा लोगो। सॉरी, हम देख लेते सबसे पहले हमने यहाँ पे आईडी का नेम दिए थे लोगो। ओके, तो यस, हमें यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा लोगो एंड सेमी कॉलम से इसको क्लोज कर देना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे शो हो रहा है। तो मैं अभी कंट्रोल डी कर देता हूँ, कंट्रोल डी कर देता हूँ। तो जैसे हम कंट्रोल डी करेंगे तो ये खुद ब खुद लाइन आ जाएगी। तो हमने पहले लोगो को डिफाइन किया था, अभी हम ऐप नेम को डिफाइन कर देते हैं। तो यहाँ पे मैं मैनुअली टाइप करूँगा ऐप नेम एंड बाद में हम यूज़ करेंगे पावर्ड बाय। तो ऐप नेम के आईडी हम सबसे पहले देखेंगे। तो ऐप नेम का आईडी है, ऐप नेम ही है एंड इसका पावर्ड बाय। तो हम दोनों भी इसको डिफाइन कर देते हैं, ऐप नेम एंड यहाँ पे है पावर्ड बाय। ओके, तो अभी हमने दोनों भी, सॉरी हमने तीनों भी इसको डिफाइन कर दिया है। अभी हमें यूज़ करना होगा न्यू हैंडलर का, मीन्स हमें स्प्लैश स्क्रीन से जाना होगा मेन एक्टिविटी में। ओके, तो इसलिए हम यूज़ करेंगे न्यू हैंडलर। तो स्प्लैश स्क्रीन में न्यू हैंडलर का यूज़ होता है, तो मैं यहाँ पे टाइप करूँगा न्यू हैंडलर, आपको एच ए डॉट ब्रैकेट के बाहर आ जाना है and dot post delay, and यहाँ पे आपको टाइप करना है न्यू रनेबल पे आपको क्लिक कर देना है। ओके, तो जैसे हम रनेबल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे खुद ब खुद मेथड आ जाएगी। अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे कॉमा पास कर देना है ब्रैकेट के बाजू में, यहाँ पे आपको 3000 मिली सेकेंड भी पास कर देना है। तो आप देख सकते हो ये 3 सेकेंड के लिए हमारी स्प्लैश स्क्रीन रन होगी एंड इसको सेमी कॉलम से आपको क्लोज कर देना है। तो अभी मैं इंटेंट को पास कर देता हूँ। हमें स्प्लैश स्क्रीन से जाना है मेन एक्टिविटी में, तो मैं यहाँ पे प्रोवाइड कर देंगे हम इंटेंट। यहाँ पे आपको प्रोवाइड करना होगा इंटेंट का name is equal to new intent and जिस एक्टिविटी में है उस एक्टिविटी का name means splash screen dot this, या फिर आप गेट एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट भी प्रोवाइड कर सकते हो, बट मैं splash screen dot this provide कर रहा हूँ। एंड हमें जाना है मेन एक्टिविटी में, इसलिए हम यूज़ करेंगे main main activity dot class. ये होने के बाद आपको सेमी कॉलम से इसको क्लोज कर देना है। अभी हम पास करेंगे start activity and start activity में हम पास करेंगे इंटेंट का नेम, तो हमें स्मॉल इंटेंट पास कर देना है। तो अभी हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है। तो हमने क्या किया, सबसे पहले इमेज व्यू को डिक्लेयर कर दिए, ओके, एंड दो टेक्स्ट व्यू को भी डिक्लेयर कर दिए। बाद में हमने न्यू हैंडलर का यूज़ किए जहाँ पे हमने इंटेंट का इम्प्लीमेंटेशन किया। तो अभी हम इस ऐप को रन करके देखेंगे कि हमारा ऐप रन प्रॉपर हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। तो चलिए मैं जल्दी से कनेक्ट कर देता हूँ मोबाइल डिवाइस को। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने मोबाइल डिवाइस को कनेक्ट कर दिया। यहाँ पे शो हो रहा है Realme R M X three three nine five. तो अभी मैं रन ऐप पे क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे हम रन ऐप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा। तो हमें वेट करना होगा ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक, तो हम वेट करते हैं तब तक। तो आप देख सकते हो यहाँ पे अगेन शो हो रहा है launching app on Realme X and यहाँ पे हमारी स्प्लैश स्क्रीन रन हो चुकी है एंड हेलो वर्ल्ड यहाँ पे शो हो रहा है एंड टूल बार भी अभी कोई शो नहीं हो रहा है। ओके, तो आई होप गाइस अभी समझ में आएगा कि आपको स्प्लैश स्क्रीन कैसे क्रिएट करते हैं। तो हम नेक्स्ट वीडियो में देखने वाले हैं कि ये जो मेन एक्टिविटी है यहाँ पे हम फीडबैक कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यूज़र से डेटा लेंगे एक्टिविटी मेन डॉट एक्सएमएल में एंड जो भी डेटा रहेगा वो फायरबेस में सेव करेंगे। तो ये सभी चीज़ें हम नेक्स्ट वीडियो में देखने वाले हैं। तो मिलते हैं अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।